गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के the Hindu editorial vocabulary की। vocabulary से आज का पहला वर्ड है हेस्ट। पहले एडिटोरियल का हेडिंग आप देख सकते हैं, इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिएगा। हेस्ट यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ है। हेस्ट का मतलब होता है किसी भी काम को बड़ी ही जल्दबाजी के साथ करना, जल्दी जल्दी करना, उतावलापन दिखाना, उसे बोला गया है हेस्ट। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं हरी, रश, स्पीड, क्विकनेस और स्विफ्टनेस। एंटोनिम्स है स्लोनेस, डिले, स्लगिशनेस और प्रूडेंस। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, it was obvious that the letter had been written in haste. तो ये बात कही गई है कि ये साफ तौर पे दिखाई दे रहा है कि जो किसी तरह का पत्र है उसको जल्दबाजी में लिखा गया है। अगला हमारा शब्द है कंडोन। कंडोन यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। कंडोन का मतलब होता है कोई भी गलत कार्य हो रहा है और उसकी हम अनदेखी कर रहे हैं या कोई भी व्यक्ति अनदेखी कर रहा है, उसकी तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा है, या फिर किसी को माफ करना, ध्यान ना देना किसी की बात पे, उसे बोला जाता है कंडोन। सिनोनिम्स है फॉरगिव, एक्सक्यूज, ओवरलुक, अलाउ और पार्डन। एंटोनिम्स है फॉरबिड, पनिश, एक्यूज, एवेंज और डील विद it. Example आप देख सकते हैं, I can never condone violence no matter what the circumstances are. कोई व्यक्ति ये बात बोल रहा है कि मैं कभी भी वॉयलेंस को बर्दाश्त नहीं करता हूँ, चाहे कोई भी कारण हो, कोई भी सर्कमस्टांसेस रहे हो, मैं हिंसा को कभी भी बर्दाश्त नहीं करूंगा, उसकी अनदेखी नहीं करूंगा, नहीं कर सकता। अगला हमारा शब्द है डेस्परेट। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह वर्ड यूज हुआ है। डेस्परेट का मतलब होता है मायूसी होना किसी बात को लेकर, निराशा होना, उसे बोला जाता है डेस्परेट। सिनोनिम्स है hopeless, disappearing, serious, urgent. Antonyms है होपफुल, सेफ, चीयरफुल और कंटेंट। एग्जाम्पल देख लीजिए, she became desperate when her money ran out. किसी महिला की बात हो रही है कि जब उसका पैसा चला गया, खर्च हो गया, बर्बाद हो गया, तो बड़ी ही निराश हुई, बड़ी ही वो मायूस हुई। अगला हमारा शब्द है फिग लीफ। फिग लीफ यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ है। वैसे फिग लीफ का मतलब होता है अंजीर के जो पत्ते होते हैं, उन्हें बोला जाता है फिग लीफ, अंजीर के पत्तों को। एडिटोरियल में इस वर्ड का यूज हुआ है। कोई एम्बेरेसिंग कोई बात हुई है, कोई इस तरह की शर्मनाक कोई बात है, तो उस पर पर्दा डालने की कोशिश की जा रही है। बेइज्जती या शर्मिंदगी भरे कार्य पर पर्दा डालने की कोशिश करना, उस कंटेक्स्ट में इस वर्ड का यूज हुआ है फिग लीफ का। सिनोनिम्स है डिस्गाइज, कैनवस, लिड, कवर और मास्क। एंटोनिम्स है एक्सप्लेन, रिवील, एक्सपोज और शोइंग। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, this deal is little more than a fig leaf for the continued destruction of the landscape. तो ये किसी भूमि की बात की जा रही है कि उसके भू-, किसी भूमि के लगातार डिस्ट्रक्शन के लिए किसी तरह की जो डील हुई है, ये इससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं है। इस, इससे बेइज्जती या शर्मिंदगी भरा ये, ये जो डील है, इससे ज़्यादा ये नहीं है।
जो कि लगातार डिस्ट्रक्शन हो रही है लैंडस्केप की। अगला हमारा शब्द है प्रेसिडेंट। यहाँ पे नाम की तरह वर्ड यूज हुआ है। प्रेसिडेंट का मतलब होता है किसी भी चीज़ का एक उदाहरण पेश करना, एक मॉडल पेश करना, एक पूर्व उदाहरण होना किसी भी बात का या किसी भी घटना का, उसे बोला जाता है प्रेसिडेंट। सिनोनिम से एग्जाम्पल, मॉडल, पैराडाइम, एग्जाम्पलर। एंटोनिम से आफ्टर, फॉलोइंग, लेटर और सब्सिक्वेंट। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, the trial could set an important precedent for dealing with similar cases. किसी तरह के ट्रायल की बात हो रही है, केस की बात हो रही है कि ये जो ट्रायल चलाया जा रहा है ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा, आवश्यक होगा। इस तरह के जो सिमिलर केसेस होते हैं उनको उन मतलब उनको कैसे डील किया जाए, तो ये जो ट्रायल चल रहा है उनके लिए एक मिसाल पेश करेगा, एक उदाहरण पेश करेगा। अगला हमारा शब्द है वूज। यहाँ से दूसरा एडिटोरियल भी शुरू हो रहा है, इंटरनेशनली मोटिवेटेड है, इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है, पढ़ लीजिएगा। मनम्यार के बारे में दिया गया है। वूज का मतलब होता है किसी तरह की कोई परेशानी, कोई संकट या मुसीबत, उसे बोला गया है वूज। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं अफ्लिक्शंस, मिजरीज, सॉरोज और ट्रबल्स। एंटोनिम्स एडवांटेज, एट, ब्लेसिंग और सर्टेनली, सर्टेनिटी। एग्जाम्पल देख लीजिए, he listened to my tale of woe. तो ये व्यक्ति, कोई ये व्यक्ति ये बात बोल रहा है कि उसने मेरी जो दुख भरी दास्तान थी, उसने मेरी दुख भरी दास्तान को सुना। अगला हमारा शब्द है कन्विक्शन। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। कन्विक्शन का मतलब होता है न्यायालय के द्वारा या फिर किसी के भी द्वारा पक्का विश्वास होना कि किसी ने कोई गलत कार्य किया है, उस व्यक्ति पर दोष सिद्धि हो जाना, उसे बोला जाएगा कन्विक्शन, मतलब फाउंड गिल्टी। सिनोनिम्स है कॉन्फिडेंस, बिलीफ, रिलायंस और परसुएशन। एंटोनिम्स है डिसबिलीफ, डाउट, अनसर्टेनिटी और डिस्ट्रस्ट। एग्जाम्पल देख लीजिए, he will appeal against his conviction. तो किसी अपराधी की बात हो रही है कि उसने अपने दोष सिद्धि के खिलाफ जो है वो अपील दायर की, याचिका दायर की। अगला हमारा शब्द है डिस्पोज्ड। यहाँ पे वर्ब की तरह वर्ड यूज हुआ है। डिस्पोज्ड का मतलब होता है किसी भी नेता को, किसी भी शासक को, मतलब उसकी सत्ता से बाहर निकाल देना, मतलब उसकी पावर से हटा देना, उसको पद से हटा देना, किसी भी शासक, किसी भी लीडर को अपदस्थ करना, उसे बोला गया है डिस्पोज्ड। सिनोनिम्स है आउस्टेड, रिमूव्ड, डिसमिस्ड और अनसीट। एंटोनिम्स है क्राउन्ड, एम्पावर्ड, इनॉग्रेटेड और इंस्टॉल्ड। एग्जाम्पल देख लीजिए, there was a revolution and the dictator was deposed. तो वही बात हो रही है कि वहाँ एक आंदो-, बहुत बड़ा आंदोलन हुआ और डिक्टेटर को जो है सत्ता से, शासक को सत्ता से निकाल दिया गया। I hope आपको समझ में आया होगा ये वर्ड डिपोज्ड, न्यू वर्ड है ये। अगला हमारा शब्द है कूप। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। कूप का मतलब होता है किसी भी देश में उसकी सेना के द्वारा शासन अपने हाथ में लिया जाना, तख्ता पलट कर देना सरकार का, आकस्मिक शासन परिवर्तन, उसे बोला गया है कूप। सिनोनिम्स है take over, success, insurrection, rebellion, revolt और सीजर। एंटोनिम्स है defeat, failure, catastrophe, abortion, ban और ब्लो। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, military coups which had attempted to overthrow the king. तो उन्हीं की बात की जा रही है कि मिलिट्री के द्वारा तख्ता पलट किया जा किया गया और एक राजा को सत्ता से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। अगला हमारा शब्द है टेस्टिमनी। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। टेस्टिमनी का मतलब होता है, दो मतलब होते हैं टेस्टिमनी के। एक तो होता है किसी को कोई किसी तरह का कोई प्रॉमिस करना, वचन देना, वादा करना, या फिर टेस्टिमनी का जो एडिटोरियल में मतलब लिया गया है आज, इसका मतलब लिया गया है किसी तरह का कोई सबूत, कोई गवाही, कोई साक्ष्य, कोई एविडेंस, उस कंटेक्स्ट में इसका यूज हुआ है टेस्टिमनी का। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं, evidence, statement, attestation, deposition, proof और डिक्लेरेशन। एंटोनिम्स है डिनाइल, डिसप्रूफ, कमेंट और रिबटल। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, Ramesh made false testimony in acrimony. इस तरह से रमेश ने जो है वो साक्ष्य, झूठे साक्ष्य जो है वो पेश किए, इस तरह से बात कही गई है। अगला हमारा शब्द है प्रोसिक्यूशन। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। प्रोसिक्यूशन का मतलब होता है औपचारिक तौर पर किसी के खिलाफ किसी तरह का कोर्ट में मुकदमा दायर करना, अभियोजन चलाना, उसे बोला गया है प्रोसिक्यूशन। सिनोनिम्स है लिटिगेशन, परसुएंस, लॉ सूट और एक्यूजेशन। एंटोनिम्स है डिफेंस, डिमरर, डिनायल और क्लेम। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, yesterday the head of the government called for the prosecution of those responsible for the deaths. तो एक बात कही जा रही है कि पिछले कल हेड ऑफ द जो गवर्नमेंट है उन्होंने किसी तरह के जो डेथ्स के लिए जिम्मेवार लोग थे उन पे मुकदमा या अभि-, अभियोजन चलाने की बात कही। अगला हमारा शब्द है कन्विक्टेड। कन्विक्टेड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है वर्ड। कन्विक्टेड का मतलब होता है दोष सिद्धि हो जाना किसी के ऊपर, पक्का विश्वास होना कि इसने, इसने ही जुर्म, जुर्म किया है, किसी तरह का अपराध किया है व्यक्ति ने, तो उसे बोला जाता है कन्विक्टेड। सिनोनिम से कॉन्फिडेंस, बिलीफ, रिलायंस और परसुएशन। एंटोनिम से डिसबिलीफ, डाउट, अनसर्टेनिटी और डिसट्रस्ट। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, he will appeal against his conviction. तो वही बात की जा रही है कि उसने अपनी दोष सिद्धि के खिलाफ याचिका दायर की, अपील की। अगला हमारा शब्द है एनिहिलेट। एनिहिलेट यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। एनिहिलेट का मतलब होता है किसी भी चीज़ को पूरी तरह से बर्बाद कर देना, तहस नहस कर देना, उसे बोला जाता है एनिहिलेट। एनिहिलेट या फिर किसी को पूरी तरह से हरा देने को भी बोला जाता है एनिहिलेट। एनिहिलेट के सिनोनिम्स आप देख सकते हैं डिस्ट्रॉय, एलिमिनेट, एरेडिकेट, ऑब्लिटरेट और किल। एंटोनिम्स है preserve, persevere, save, revive, build और क्रिएट। प्रिजर्व, ये प्रिजर्व है यहाँ पे। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, there are lots of ways of annihilating the planet. तो ये बात कही जा रही है कि प्लेनेट को नुकसान पहुँचाने के या पूरी तरह से नष्ट करने के बहुत सारे रास्ते हैं। अगला हमारा शब्द है ब्रूट। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह वर्ड यूज हुआ है। ब्रूट का मतलब होता है बहुत निर्ममता से पेश आना, क्रूरता के साथ, कठोरता के साथ पेश आना, निर्दयता के साथ पेश आना, उसे बोला जाता है ब्रूट। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं बीस्ट, एनिमल, सैवेज, मॉन्स्टर और बारबेरियन। एंटोनिम्स है एंगल, एंजल, काइंड, मैन और ह्यूमन। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, Custer was an idiot and a brute and he deserved his fate. तो ये कस्टर की बात की जा रही है कि वह बहुत ज़्यादा मूर्ख है, बहुत ज़्यादा निर्मम है, निर्मम है, निर्दयी है, कठोर है। इसी तरह से वो अपने भाग्य को डिजर्व करता है, मतलब इस तरह की वो फेट को डिजर्व करता है, जो उसके साथ हो रहा है उसे वो डिजर्व करता है।
अगला हमारा शब्द है एम्बॉडीमेंट। यहाँ पे नाम की तरह वर्ड यूज हुआ है। एम्बॉडीमेंट का मतलब होता है किसी व्यक्ति में कुछ एक विशेषताएं हैं जिसके द्वारा वो पहचाना जाता है, कुछ एक उसकी करेक्टरिस्टिक्स हैं, अवतार है, मतलब वो किसी चीज़ का अवतार है या अच्छी अच्छी नो, नोटिस किया जाता है उसको लोगों के द्वारा कि उसको किस तरह के वो काम कर रहा है, तो उस उन विशेषताओं के द्वारा लोगों के लोगों के द्वारा वो नोटिस किया जाता है, पहचाना जाता है, उसे बोला जाता है एम्बॉडीमेंट। सिनोनिम्स आप देखते हैं एपिटम, पर्सनिफिकेशन, अवेटर, मॉडल और मैनिफेस्टेशन। एंटोनिम्स है आइसोलेशन, एक्सक्लूजन, अटेम्प्ट। एग्जाम्पल आप देखते हैं, a baby is the embodiment of vulnerability. तो हम सभी जानते हैं कि छोटा जो बच्चा होता है वो एक नाजुक नाजुकपन का एक जीता जाता उदाहरण होता है जिसे इजीली हर्ट किया जा सकता है क्योंकि वो बिल्कुल वनरेबल होता है, बिल्कुल नाजुक, कमजोर होता है। अगला हमारा शब्द है कंसेक्यूटिव। कंसेक्यूटिव यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। कंसेक्यूटिव का मतलब होता है लगातार एक के बाद एक कोई घटनाएं होना, निरंतर होना। एक जैसे one two three four five हम काउंटिंग करते हैं तो लगातार कोई चीज़ होना, क्रमिक होना, निरंतर, निरंतरता होना, उसे बोला था कंसेक्यूटिव। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं sequential, successive, serial, continuous. Antonyms है डिसकंटिन्यूअस, ब्रोकन, डिसऑर्डर्ड और इंटरमिटेंट। एग्जाम्पल आप देखते हैं, this is the team's fourth consecutive win. तो किसी टीम की बात हो रही है कि यह यह जो जीत है टीम की लगातार चौथी जीत है। अगला हमारा शब्द है प्रॉम्प्टेड। प्रॉम्प्टेड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। प्रॉम्प्टेड का मतलब होता है एकदम से कोई काम करना, फटाफट से, बिना किसी वक्त को ज़ाया किए गए, मतलब बिना किसी देरी से किया गया कोई काम, अविलंब, उसे बोला गया है प्रॉम्प्टेड, मतलब to do immediate, to do something immediate. Synonyms आप देखते हैं fasted, incite, inspired, prodded और स्पर्ड। एंटोनिम्स है फॉरगॉट, इग्नोर्ड, अरेस्टेड, डिलेड और हॉल्टेड। एग्जाम्पल देख लीजिए, we need a prompt decision on this matter. तो किसी मैटर की बात हो रही है कि हमें इस मैटर पे मतलब एकदम से फटाफट से कोई डिसीजन लेना होगा। अगला हमारा शब्द है हैवक। हैवक यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ है। हैवक का मतलब होता है किसी तरह की तबाही, बर्बादी या विनाश की स्थिति, उसे बोला जाता है हैवक। हैवक के सिनोनिम्स आप देख सकते हैं chaos, destruction, mayhem, devastation. Antonyms है रिसरेक्शन, काम, रिहेबिलिटेशन और ट्रैंक्विलिटी। एग्जाम्पल देख लीजिए, the rail strikes will cause havoc all over the country. तो किसी तरह की कोई रेल स्ट्राइक हुई है तो उसने पूरे देश में बिल्कुल से अस्त अस्त व्यवस्था का या तबाही का माहौल जो है पैदा कर दिया है पूरे देश में, क्योंकि रेल की स्ट्राइक हो गई है जिसके कारण ये चीज़ें उत्पन्न हुई है। अगला हमारा शब्द है taken up arms. Taken up arms यहाँ पे फ्रेज की तरह यूज हुआ है वर्ड। टेकन अप आर्म्स का मतलब होता है किसी भी चीज़ का हम विरोध कर रहे हैं या फाइट कर रहे हैं, फाइटिंग कर रहे हैं, उलझ रहे हैं हथियारों के साथ, उसे बोला गया है टेकन अप आर्म्स। सिनोनिम्स आप देख, एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, local people took up arms to fight a dam proposed by the government. तो एक गवर्नमेंट के द्वारा, सरकार के द्वारा डैम प्रपोज किया गया है किसी जगह पे, जो वहाँ के लोकल बाशिंदे हैं, जो रहने वाले स्थानीय लोग हैं, उन्होंने उसका विरोध विरोध जताया एकदम से, लड़ाई करने के लिए वो सरकार के साथ उतारू हो गए कि यहाँ डैम जो है वो नहीं बनाना चाहिए। अगला हमारा शब्द है क्रिपल्ड। यहाँ पे वर्ब की तरह वर्ड यूज हुआ है। क्रिपल्ड का मतलब होता है गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त कर देना, बहुत ज़्यादा, बहुत डिस्ट्रक्शन कर देना या गंभीर रूप से नुकसान पहुंचाना किसी चीज़ को, उसे बोला गया है क्रिपल्ड। सिनोनिम से डिसेबल, लेम, वीकन, डेबिलिटेट। एंटोनिम से हेल्प, स्ट्रेंथन, एड और असिस्ट। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, the recession had has crippled the motor industry. तो किसी तरह का जो मंदी का दौर है, रिसेशन का जो दौर था, उसने पूरी तरह से जो मोटर उद्योग है, मोटर इंडस्ट्री है, उसको पूरी तरह से नुकसान पहुंचाया, पूरी तरह से मतलब क्षतिग्रस्त कर दिया रिसेशन ने, मंदी ने। अगला हमारा शब्द है क्लिंग। क्लिंग यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है वर्ड। क्लिंग का मतलब होता है किसी भी चीज़ को ना छोड़ना, पकड़े रहना, लिपटे रहना, चिपके रहना, उसे बोला गया है क्लिंग। एंटोनिम्स, सिनोनिम्स है इसके स्टिक, हैंग, कोहेर, होल्ड और हग। एंटोनिम्स है डिटैच, let go, can और डिसबैंड। एग्जाम्पल आप देखते हैं, she clung to the rope with all her strength. किसी अ, महिला की बात हो रही है कि उसने बिल्कुल अपनी जितनी भी उसकी ताकत थी पूरी तरह से उसने रस्सी को जकड़ा हुआ था, पकड़ा हुआ था अपनी पूरी स्ट्रेंथ के साथ। अगला हमारा शब्द है एम्पावरिस्ट। एडजेक्टिव की तरह वर्ड यूज हुआ है। एम्पावरिस्ट का मतलब होता है किसी भी चीज़ का बहुत बुरी स्थिति में होना, दयनीय अवस्था में होना, दुर्दशा में होना किसी चीज़ का, या फिर शक्तिहीन होना किसी चीज़ का, या फिर हम बोल सकते हैं बहुत ज़्यादा निर्धनता होना, कंगाल होना, गरीब होना, दरिद्र होना, उसे भी बोला जाता है एम्पावरिस्ट। सिनोनिम से रुइन, बैंकरप्ट, डिप्लीट, डिप्राइव और बेगर। एंटोनिम से एनरिच, एडवांस, एड, एमोलरेट और बिल्ड। एग्जाम्पल देख सकते हैं आप, we need to reduce the burden of taxes that impoverish the economy. ये बात कही जा रही है कि हमें टैक्स जो कर की दरें हैं उनमें कटौती करनी होगी, क्योंकि उसकी वजह से जो इकोनॉमी है वो बहुत ही ज़्यादा बुरी स्थिति में है, बहुत ही ज़्यादा ख़राब स्थिति में हो रही है। इसलिए टैक्स के बर्डन को यदि कम किया जाएगा तो इस तरह से इकोनॉमी इकोनॉमी में भी, अर्थव्यवस्था में भी उसमें सुधार होगा जो भी बहुत बुरी अवस्था में है। तो ये लास्ट वर्ड था आज के the Hindu editorial vocabulary का। रिवाइज करते हैं शब्दों को फटाफट से। पहला हमारा वर्ड था हेस्ट। हेस्ट का मतलब होता है किसी भी चीज़ को, किसी भी काम को बिल्कुल एकदम उतावलेपन के साथ करना, बहुत ज़्यादा फुर्तीलेपन से करना, जल्दबाजी में करना, उसे बोला गया है हेस्ट। अगला शब्द है कंडोन। कंडोन का मतलब होता है कोई गलत काम हो रहा है और हम उस गलत काम की अनदेखी कर रहे हैं, हम भी उसे सपोर्ट कर रहे हैं, तो किसी भी चीज़ को अनदेखा करना उसे बोला गया है कंडोन। अगला हमारा शब्द है डेस्परेट। डेस्परेट का मतलब होता है किसी भी बात को लेकर बहुत ज़्यादा मायूस होना, चिंतित होना, उसे बोला गया है डेस्परेट। अगला शब्द है फिग लीफ। फिग लीफ का मतलब होता है किसी भी तरह की कोई शर्म वाली बात हुई है या कोई एम्बेरसमेंट हो रही है तो उस पर पर्दा डालने की कोशिश करना, उसे बोला गया है फिग लीफ। अगला हमारा शब्द है प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट का मतलब होता है पहले कोई घटना घट चुकी है और हम उसका उदाहरण, एक मिसाल, एक मॉडल हम पेश कर रहे हैं तो उसे बोला जाता है प्रेसिडेंट। अगला हमारा शब्द है वूज। वूज का मतलब होता है किसी भी तरह की मुसीबतें, संकट, संकट, दुख, परेशानियां, उन्हें बोला जाता है वूज। अगला शब्द है कन्विक्शन। कन्विक्शन का मतलब होता है कोर्ट के द्वारा अपराध सिद्धि हो जाना, दोष सिद्धि हो जाना, दोषी ठहराया जाना, उसे बोला जाता है कन्विक्शन। अगला शब्द है डिपोज्ड। डिपोज्ड का मतलब होता है किसी भी शासक को या किसी भी लीडर को उसके पद से हटा देना, पद से रहित कर देना, अपदस्थ कर देना, उसे बोला गया है डिपोज्ड। अगला शब्द है कूप। कूप का मतलब होता है किसी भी देश की सरकार को गिरा दिया जाना और मिलिट्री के द्वारा, वहाँ की सेना के द्वारा शासन अपने हाथ में लिए जाने को बोला जाता है कूप, मतलब तख्ता परि तख्ता पलट। अगला हमारा शब्द है टेस्टिमनी। टेस्टिमनी के दो मतलब मैंने आपको बताया। एक तो होता है किसी के साथ किसी तरह का कोई प्रॉमिस करना, वादा करना, उसे बोला गया है टेस्टिमनी, या फिर दूसरे कंटेक्स्ट में जो एडिटोरियल में आज ये वर्ड यूज हुआ है वो हुआ है किसी तरह का कोई सबूत, गवाह या साक्ष्य, एविडेंस के तौर पर। अगला हमारा शब्द है प्रोसिक्यूशन। प्रोसिक्यूशन का मतलब होता है औपचारिक तौर पर कोर्ट में, न्यायालय में किसी पर कोई मुकदमा चलाना, अभियोजन चलाना, उसे बोला जाता है प्रोसिक्यूशन। अगला हमारा शब्द है कन्विक्टेड। कन्विक्टेड का मतलब होता है अपराधी सिद्ध किए जाना, दोष सिद्धि हो जाना, दोषारोपण करना किसी के ऊपर, that is called convicted. अगला शब्द है एनाइलेट। एनाइलेट का मतलब होता है किसी भी चीज़ को पूरी तरह से तहस नहस कर देना, बर्बाद कर देना, नष्ट कर देना, उसे बोला गया है एनाइलेट। अगला शब्द है ब्रूट। ब्रूट का मतलब होता है बहुत ज़्यादा निर्दयी होना, कठोर होना, निष्ठुर होना, उसे बोला गया है ब्रूट। अगला शब्द है एम्बॉडीमेंट। एम्बॉडीमेंट का मतलब होता है किसी भी व्यक्ति की कुछ एक करेक्टरिस्टिक्स हैं, कुछ एक विशेषताएं हैं जिसके द्वारा वो पहचाना जाता है, उसके गुण विशेषताएं जिसके द्वारा लोगों के द्वारा उसे नोटिस किया जाता है, उसे बोला जाता है एम्बॉडीमेंट। अगला हमारा शब्द है कंसेक्यूटिव। कंसेक्यूटिव का मतलब होता है क्रमिक, लगातार या एक के बाद एक घटनाओं का या किसी भी चीज़ का होना, उसे बोला जाता है कंसेक्यूटिव। अगला शब्द है प्रॉम्प्टेड। प्रॉम्प्टेड का मतलब होता है तत्काल बिना किसी देरी के कोई कार्य करना, जल्दबाजी में, उसे बोला गया है प्रॉम्प्टेड। अगला शब्द है हैवक। हैवक का मतलब होता है किसी भी तरह की तबाही, बर्बादी, उसे बोला गया है हैवक। अगला शब्द है taken up arms. Taken up arms का मतलब होता है किसी के खिलाफ किसी चीज़ का विरोध करना या हथियारों के साथ लड़ाई करना किसी के साथ, उसे बोला गया है टेकन अप आर्म्स। अगला शब्द है क्रिपल्ड। क्रिपल्ड का भी मतलब होता है पूरी तरह से बर्बादी, सर्वनाश, तबाही, उसे बोला गया है क्रिपल्ड। अगला हमारा शब्द है क्लिंग। क्लिंग का मतलब होता है किसी भी चीज़ के साथ चिपके हुए रहना, ना छोड़ना किसी को, एकदम से चिपके हुए रहना, जुड़े हुए रहना, उसे बोला गया है क्लिंग। अगला हमारा शब्द है एम्पावरिस्ट। एम्पावरिस्ट का मतलब होता है बहुत बुरी अवस्था में होना, दुर्दशा की स्थिति में होना, बहुत ज़्यादा गरीबी होना, निर्धनता होना, उसे बोला गया है एम्पावरिस्ट। तो ये लास्ट वर्ड था आज के the Hindu editorial vocabulary से।
इस वीडियो में इतना ही। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बन रही है चैनल पर। Thank you, thanks for watching.